वैलेंटाइन दिन पर सिक्योरिटी के लिए बहुत अच्छा आइडिया है। किसी भी प्यार के रिश्ते में तीन चीज़ें अहम है, सम्मति, कंसेंट, सम्मान, डिग्निटी और सुरक्षितता, सेफ्टी। मैंने अंग्रेजी में एक ट्वीट डाला था कि जिन लोगों को आज़ादी से प्यार है वो प्यार को आज़ादी देंगे ना, किसके साथ करो, किसी भी जाति के साथ, सेम सेक्स हो, लिव इन रिलेशनशिप हो। और ज़्यादा सोचे समझे बगैर मैंने वो लिव इन रिलेशनशिप रिपोर्टिंग पे थोड़े ताने मारे थे। देखो, अगर कोई तीसरा आदमी रिपोर्ट कर सकता है लिव इन रिलेशनशिप को, तो जेल तो कोई जाने वाला नहीं है। अपने अंडरवर्क्ड और ओवरपेड सरकारी बाबूज के लिए और एक करप्शन का साधन हो जाएगा। लेकिन फिर मैंने सोचा कि अगर हज़ार कपल्स है, उनमें से नौ सौ निन्यानवे ठीक है, लेकिन एक लड़की को कुछ तकलीफ है, तो क्या, और वो रिपोर्टिंग की वजह से वो बच गई, तो क्या वो एक लड़की को बचाने के लिए 999 लोगों को थोड़ी तकलीफ उठानी पड़े? लेकिन ऐसा भी हो सकता है ना कि वो सब मर्जी से चल रहा है, लेकिन किसी जात की वजह से वो लड़की के माँ बाप ने कानून के साथ मिलकर उस लड़के पर झूठा इल्ज़ाम लगाया, फिर उन्हें कैसे बचाए? वो कहते हैं ना कि थोड़ी सी सुरक्षितता के लिए आपने थोड़ी सी आज़ादी त्याग दी तो कुछ देर में ना तो आप सुरक्षित रहोगे ना तो आज़ाद। इसका मसला क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है, पता नहीं। लेकिन इस social media के ज़माने में एक दूसरे को बचाने के लिए हम लोग कुछ सिक्योरिटी कोड सेट कर सकते हैं। मतलब अगर मैं, मेरे दोस्त के फ़ोन से मैसेज आया कि वो ठीक है, लेकिन वो ठीक है या उसका फ़ोन चोरी हो गया, उसका social media अकाउंट हैक हो गया, तो हम लोग क्या कर सकते हैं ना, अपने नज़दीकी परिवार वाले या एक दो दोस्त, उनके साथ एक खुद का सिक्योरिटी क्वेश्चन बना सकते हैं और उसका आंसर जो एकदम यूनिक हो आपके लिए, कि जोधा का हस्बैंड कौन था और आपका आंसर है यूनिक आंसर शाहजहां, या दिल्ली में जाते हैं तो कौन से होटल में रहते हैं, आंसर है इंपीरियल, लेकिन आपने मौर्य शेरेटन लिखा तो आपको परिवार वालों को पता चले कि कुछ गड़बड़ी हो सकती है। और क्या कर सकते हैं कि अगर आपने मैसेज रखा I am all right, मैं ठीक हूँ, और ऑल राइट का स्पेलिंग गलत है, तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ी है। और यह पैतरा सिर्फ वो लोग इस्तेमाल करें जिनका स्पेलिंग अच्छा है मेरे तरह, नहीं तो आप अपने स्टाइल में लिखोगे और आपके माँ बाप और दोस्त दौड़ रहे हैं पुलिस के पास। लेकिन आप कहोगे क्या कोड वगैरह ऐसा होता है क्या? एआई का ज़माना आ रहा है अभी। परसों टेक्सास में एक केस हुआ, एक औरत को फ़ोन आया उसके लड़की का कि माँ मैं तकलीफ़ में हूँ, मुझे बचाओ। और फिर दूसरे आदमी ने फ़ोन लिया, बोले पचास हज़ार डॉलर दे दो। माँ बैंक गई तो उधर उसकी लड़की मिली। पूरा एआई का फेक था। तो ये ऐसी केसेस और बढ़ने वाले हैं। सो हम आपस में ऐसा कुछ निजी सिक्योरिटी का सिस्टम सेट करें कि एक दूसरे को पता चले कि हम ठीक है। तेरी रोशनी मेरे खद्द खाल से मुख्तलिफ तो नहीं मगर तू करीब आ तुझे देख लूँ, तू वही है या कोई और है। DrRaviGodse.